दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं काले चने की बहुत ही मसालेदार और टेस्टी सब्ज़ी। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल FoodeePankaj पे। काले चने की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने चने को भिगा कर रख दिया था। फिर एक बड़े आलू को अच्छे से काट कर धो लिया है। उसी के साथ हमने दो चार लहसुन की कलियाँ, अदरक का छोटा सा टुकड़ा और एक प्याज कांदा काट लिया है। साथ में टमाटर और कड़ी पत्ता भी है। हमने गैस पर कढ़ाई गर्म होने के बाद उसमें तेल डाल दिया है। अब एक थोड़ा सा जीरा, हल्का सा राई और कड़ी पत्ता डाल के उसे अच्छे से फ्राई करेंगे। अब हम उसमें हमारे कटे हुए लहसुन, अदरक और मिर्च के टुकड़ों को डाल देंगे और उसे अच्छा सुनहरा होने तक भुनेंगे। दोस्तों, चने की काले वाली सब्ज़ी हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छी होती है। हमारे बड़े बुज़ुर्ग उसे रात में भिगो देते हैं और सुबह उठते ही नाश्ते के रूप में इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि आप देख, सभी देख सकते हैं, हमारा तड़का हो रहा है अच्छे से। हमारा तड़का हल्के से लाल होने के बाद हम उसमें कटे हुए आलू और चने को डाल देंगे और उसे अच्छे से फ्राई करेंगे, जिससे उसका कच्चापन अच्छे से दूर हो जाए। इस समय हम अपने गैस का फ्लेम मीडियम पे कर देंगे, जिससे हमारे सब्ज़ी जले भी ना और उसे अच्छे से चलाते रहेंगे। दोस्तों, काले चने की सब्ज़ी खाने से हमें डायबिटीज़ नहीं होता है, हमारी त्वचा का रोज रोग नहीं होता है, हमारे शरीर में आयरन की कमी नहीं होती है, तो हमें खाना चाहिए। अब हमारे सब्ज़ी को ढक देंगे अच्छे से और ढक्कन हटाने के बाद हम उसमें हमारे पिसे हुए मसाले जैसे कि हल्दी पाउडर छोटा चम्मच, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे और अब हम उसमें एक बड़ा चम्मच गरम मसाले का पाउडर डाल देंगे और हम इन सभी को अच्छे से मिलाएंगे और उसमें हम एक चम्मच हरी चटनी, पुदीना, धनिया और मिर्च से बनी हुई भी डालेंगे और इसे अच्छे से चला लेंगे। अब हम इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक मिला देंगे, जो कि बहुत ही ज़रूरी है हमारी सब्ज़ी के लिए, और इसे भी अच्छे से मिला देंगे। जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों, हमारा तेल हल्का हल्का सा ऊपर आ गया है।
इसे हम अच्छे से मीडियम आंच पर भूनते रहेंगे। अब ये सब हो जाने के बाद हम उसमें एक बारीक और मोटा कटा हुआ टमाटर मिला देंगे और उसे अच्छे से तब तक भुनेंगे जब तक कि हमारा हमारा टमाटर अच्छे से उसमें गल ना जाए। देख सकते हैं दोस्तों, हमारे सब्जी में बढ़िया पीला और लाल कलर आ चुका है। देखने में बहुत ही लजीज और स्वादिष्ट लग रहा है। ये सब्ज़ी हमारे बच्चों के सेहत के लिए भी बहुत अच्छी होती है। देख सकते हैं कि हमें तेल और टमाटर दिख रहा है। टमाटर हल्का हल्का गल चुका है। उसे हम कलछुल की सहायता से उसमें मिक्स कर देंगे। देख सकते हैं हमारा टमाटर लगभग पूरी तरह से गल रहा है और ऐसे ही उसे मध्यम आंच पर भूनते रहेंगे। इसी दौरान हम हल्का सा धनिया लेके उसे इस तरह बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। ये हमारे भाजी को बहुत ही अच्छा कलर प्लस फ्रेशनेस देगा और हम उसे हल्का सा ऊपर से छिड़क देंगे। अगली रेसिपी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कौन सी सब्ज़ी हम बनाएँ उसे कमेंट करें। धन्यवाद।